Hello friends, good morning. कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों से मैं हिंदी लैंग्वेज का टेस्ट लूँगा, special U P B Ed entrance exam दो हज़ार बाईस के लिए। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे पच्चीस। अगर आप लोग पच्चीस में से बारह प्लस क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं तो आपकी हिंदी लैंग्वेज की तैयारी अच्छी है और आप लोग इस एग्जाम को आसानी से निकाल लेंगे बहुत ही अच्छे नंबरों से। तो चलिए इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। नीचे आप लोग क्लासेस का टाइमिंग देख सकते हैं, साढ़े नौ बजे हिंदी लैंग्वेज की क्लास होती है, एक पैंतालीस पे जी के प्लस करंट अफेयर की क्लास होती है, पाँच पैंतालीस पे रीजनिंग प्लस सब्जेक्ट एबिलिटी की क्लास होती है। और यहाँ पे क्रैश कोर्स का हमारा व्हाट्सएप नंबर है। अगर क्रैश कोर्स परचेज करने में कोई प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप लोग हमारे उसी व्हाट्सएप पे जो है मैसेज कर सकते हैं। इसमें आपको पूरा बीएड का मटेरियल देखने को मिलेगा, सभी विषयों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही टेन ईयर के प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको इस क्रैश कोर्स में देखने को मिलेंगे। Hindi, G K, reasoning, subject ability के पाँच हज़ार से ज़्यादा आपको इसमें टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्रैश कोर्स है, काफ़ी सारे लोग परचेज कर लिए हैं। अगर आपको भी फ्री सीट लेना है तो आप लोग हमारे क्रैश कोर्स को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। मात्र एक सौ उनचास रुपये में आपको पूरा मटेरियल मिल रहा है, पूरा सिलेबस इसमें कवर किया गया है। अगर आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही अच्छे से हो जाएगी। आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज पाने के हकदार हो सकते हैं। तो कैसे परचेज करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। जब आप लोग उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो उसमें नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद एक सौ उनचास रुपये का पेमेंट करना होगा। डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और हिंदी की ये सत्ताईसवीं क्लास है, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन सा जो है शब्द इसमें तद्भव है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे गोपाल लिखा हुआ है, गोत्र लिखा हुआ है, गोधूम लिखा हुआ है, गाय लिखा हुआ है। तो इसमें तद्भव शब्द आपको बताना है। तद्भव और तत्सम शब्द से एक एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएगा, ये नोट कर लीजिएगा। और कुछ चैप्टर्स होते हैं जैसे आपका तत्सम तद्भव हो गया, पर्यायवाची हो गया, विलोम शब्द हो गया, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हो गया। अगर इन चार पांच टॉपिक को अगर अच्छे से क्लियर कर लेते हैं तो अन्य छात्र छात्राओं से आप लोग आगे निकल जाएंगे, क्योंकि इसे लोग ज़्यादा पढ़ के नहीं जाते हैं, बोलेंगे कि मैं हाँ कर ही लूँगा। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है, अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना है। तो इसमें से जो तद्भव शब्द है आपका वो है आपका गाय। बाकी गोत्र आपका तत्सम शब्द है, गोपाल तत्सम शब्द है, गोधूम तत्सम शब्द है। अच्छा, गाय का तत्सम क्या होगा? तो गाय का गौ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गौ होगा, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे गोत्र, गोत्र यहाँ पे तत्सम है तो इसका तद्भव क्या हो जाएगा? गोत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गोत हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे गोधूम, गोधूम, गोधूम यहाँ पे तत्सम है तो इसका तद्भव क्या हो जाएगा? गेहूं हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे गोपाल, गोपाल का तद्भव क्या हो जाएगा?
ग्वाल, क्या हो जाएगा? ग्वाल हो जाएगा। तो ऐसे आप लोग इसे नोट कर सकते हैं। ओके, चलिए, डोंगा कैसा शब्द है? डोंगा बताइए कैसा शब्द है? तत्सम शब्द है या तद्भव शब्द है या देशज शब्द है या विदेशी शब्द है? तो डोंगा देखिए देशज शब्द है आपका। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, जो शब्द क्षेत्रीय प्रभाव के कारण परिस्थिति एवं आवश्यकता अनुसार बनकर प्रचलित हो गए हैं वह जो है देशज शब्द कहलाते हैं। तो ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, बीएड की पल पल की अपडेट पाने के लिए बेहतरीन स्कोर करना है अगर आपको हमारे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने अदर फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अगला प्रश्न है, वह घर जितना अच्छा था यह भी उतना अच्छा है, वाक्य में जितना अच्छा था किस प्रकार का उपवाक्य है? क्रिया उपवाक्य या विशेषण उपवाक्य या क्रिया विशेषण उपवाक्य या संज्ञा उपवाक्य। तो तिरेपन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। जितना अच्छा था किस प्रकार का उपवाक्य है? तो इसमें देखिए आपका जो है विशेषण उपवाक्य है। कौन सा उपवाक्य है? विशेषण उपवाक्य है। तो ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि बीएड में कौन कौन से सब्जेक्ट लिए जाते हैं तो कल ही मेरी शाम को एक वीडियोस आई है, उसमें मैंने सारा डाउट क्लियर कर दिया है, जाके देख सकते हैं। निम्न में से कौन सा शब्द इसमें स्त्रीलिंग है? बताइए कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। यहाँ पे चप्पल है, चंद्रमा है, चम्मच है, चिकित्सा है। चौवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। देखिए इसमें चप्पल, चप्पल आपका पुल्लिंग शब्द है। ओके, उसके बाद चंद्रमा भी आपका पुल्लिंग शब्द है, चम्मच भी आपका पुल्लिंग शब्द है, चिकित्सा आपका जो है स्त्रीलिंग है। ओके, चिकित्सा ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, पदक्रम की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? कृष्ण जा रहा है क्या? कृष्ण क्या कृष्ण जा रहा है? क्या जा रहा है कृष्ण? जा रहा है क्या कृष्ण? इसमें आपको कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है ये पता करना है। पचपन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कृष्ण जा रहा है क्या, ये आपका जो वाक्य है अशुद्ध वाक्य है। ओके, क्या कृष्ण जा रहा है, ये जो आपका वाक्य है बिल्कुल शुद्ध है। क्या जा रहा है कृष्ण, ये तो आपको देखते ही पता चल गया। जा रहा है क्या कृष्ण, ये भी आपका जो है अशुद्ध वाक्य हो गया। तो ऑप्शन बी वाला कि क्या कृष्ण जा रहा है, ये जो वाक्य है आपका बिल्कुल शुद्ध है। ओके, चलिए अन्वय की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? यहाँ पे पढ़िए कि गोपाल ने एक गाय और एक भैंस खरीदे, ये तो गलत हो गया। गोपाल ने एक गाय और एक भैंस खरीदो, ये भी आपका अशुद्ध हो गया। गोपाल ने एक गाय और एक भैंस खरीदा, ये भी, गोपाल ने एक गाय और एक भैंस खरीदी, ये वाला जो वाक्य है बिल्कुल शुद्ध वाक्य है। तो ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए यद्यपि का संधि विच्छेद क्या होगा बताइए सभी लोग। यद्यपि का संधि विच्छेद क्या होगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। यद्यपि का संधि विच्छेद क्या होगा? सत्तावन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो यद्यपि का जो संधि विच्छेद होगा यदि धन अपि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यदि धन अपि हो जाएगा, ऑप्शन ए वाला। अच्छा, यद्यपि में कौन सी संधि है? तो इसमें आपकी जो संधि है वो यण संधि है, ध्यान रखिएगा, यण संधि। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा शब्द इसमें तत्सम है? तत्सम शब्द आपको बताना है। दूब, दूल्हा, देवर, दमन। तो इसमें देखिए आपका जो तत्सम शब्द है वो है दमन। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, दमन का जो है तद्भव क्या हो जाएगा? दबना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दबना हो जाएगा। तो ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगम आगम शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? क्वेश्चन को पढ़िए। अगम आगम शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? उनसठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो अगम आगम शब्द युग्म का जो सही अर्थ है इसमें दुर्लभ शास्त्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दुर्लभ शास्त्र। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए दीर्घ बाहु में कौन सा समास है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दीर्घ बाहु में कौन सा समास है? द्विगु समास तो है ही नहीं है, संख्यावाची का बोध हो ही नहीं रहा है, ना ही द्वंद्व समास है, ना ही अव्ययी भाव समास है। तो इसमें आपका बहुव्रीहि समास है दीर्घ बाहु में। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। एग्जाम में पूछा जाएगा कि किस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं, तो वो बहुव्रीहि समास है। ठीक है, कोई पद इसमें प्रधान नहीं होता, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है और जिसके दोनों पद प्रधान हो तो उसमें द्वंद्व समास होता है, योजक चिन्ह लगा रहता है उसमें। तो निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए। इकसठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो इसमें हो जाएगा प्रादेशिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रादेशिक आपका जो है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। ओके, चलिए जो लेखक लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं किस प्रकार का वाक्य है? जो लेखक लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं किस प्रकार का वाक्य है? तो ये आपका मिश्र वाक्य है। क्या है? मिश्र वाक्य है कि जो लेखक लोकप्रिय होता है, ये इसमें जो वाक्य है वो है आपका मिश्र वाक्य है। तो ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जितने भी लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। हेम किसका पर्यायवाची है? बताइए हेम किसका पर्यायवाची है?
हेम किसका पर्यायवाची है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो हेम देखिए इसमें स्वर्ण का पर्यायवाची है। किसका? स्वर्ण का। ओके, ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा और भी होते हैं, जैसे सोना होता है, कनक होता है, कुंदन होता है, तो ये भी इसके पर्यायवाची हैं स्वर्ण के। ठीक है, चलिए अभिसरण किसका विलोम है? अभिसरण जो है किसका विलोम है? चौंसठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अभिसरण किसका विलोम है? तो अभिसरण आपका जो है अपसरण का विलोम है। किसका? अपसरण का विलोम है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विभावरी किसका पर्यायवाची है? विभावरी बताइए किसका पर्यायवाची है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। विभावरी किसका पर्यायवाची है? रात्रि का, नौका का, किरण का, नदी का। तो विभावरी जो है आपका रात्रि का पर्यायवाची है, रात्रि का। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और भी जैसे आपका निशा हो गया, यामा हो गया, ये भी विभावरी के पर्यायवाची हैं। ओके, चलिए संसार, यहाँ पे देखिए संसार गूढ़ रहस्यों से भरा भरा है, पंक्ति के रेखांकित शब्द का विलोम क्या होगा? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। छियासठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे जो गूढ़ है इसमें आपका जो लगा है रेखांकित शब्द, इसका जो है क्या हो जाएगा? विलोम शब्द आपको बताना है गूढ़ का। तो गूढ़ का जो विलोम होगा आपका वो हो जाएगा बोधगम्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बोधगम्य हो जाएगा। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बाण का पर्यायवाची नहीं है कौन सा? यानी कि तीन इसमें बाण के पर्यायवाची हैं, एक कौन सा बाण का पर्यायवाची नहीं है ये आपको बताना है। सिक्सटी सेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो बाण का पर्यायवाची इसमें देखिए मयूख नहीं है, बाकी सिलीमुख, सर, ईसु ये बाण के पर्यायवाची हैं, मयूख आपका नहीं है। तो ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ओके चलिए, और मयूख जो है किरण का पर्यायवाची है। किसका? किरण का पर्यायवाची है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, जलज किसका पर्यायवाची नहीं है? जलज जो है सभी लोगों को आ रहा होगा, जलज किसका पर्यायवाची नहीं है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। अड़सठ का मोती तो है ही है, कमल भी है, शंख भी है, स्वर्ण आपका जलज का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और भी जैसे होते हैं जलज के पर्यायवाची पंकज, अरविंद, कमल, शंख, आपको बता ही दिया यहाँ पे। ठीक है, चलिए अद्यतन का विलोम क्या होगा? सभी को पता होगा, इसका विलोम बताइए अद्यतन का। तो इसका विलोम हो जाएगा पुरातन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पुरातन हो जाएगा। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, आकाश का पर्यायवाची है कौन सा? आकाश का पर्यायवाची बताइए कौन सा है इसमें।
तो व्योम हो जाएगा आकाश का पर्यायवाची। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और भी जैसे पर्यायवाची इसका अंबर हो गया, अनंत हो गया, पुष्कर हो गया, अभ्र हो गया, अंतरिक्ष हो गया, ठीक है, ये भी आपके जो है पर्यायवाची हैं। ठीक है, चलिए महोर्मी का संधि विच्छेद बताइए। महोर्मी का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महोर्मी का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? इकहत्तर का जवाब देने का प्रयास करेंगे। महाधन उर्मी क्या हो जाएगा इसका संधि विच्छेद? महाधन उर्मी। ये किस संधि का उदाहरण है? गुण संधि का उदाहरण है, गुण संधि का। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, छत से ईंट गिरी वाक्य में कौन सा कारक है? मैंने आपको बताया था जहां पे अलगाव की बात हो तो वहां पे अपादान कारक होता है। छत से ईंट गिरी, ईंट गिर रहा है ना, अलग हो रहा है ना, तो यहाँ पे अपादान कारक हो जाएगा। ठीक है, जैसे वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ऐसे क्वेश्चंस आ जाएं, अलगाव की बात हो वहाँ पे तो अपादान कारक होता है और बहुत पूछा जाता है, अपादान ही पूछा जाता है ज़्यादातर। ठीक है, तो ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बुद्धिहीन शब्द व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। तिहत्तर का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो बुद्धिहीन शब्द व्याकरण की दृष्टि से विशेषण संवर्ग में है। किसमें? विशेषण में। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। एक बार एक बार कही बात को दोहराते रहना वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? एक बार कही बात को दोहराते रहना वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? उसके लिए एक शब्द है पिष्ट पेषण। क्या है? पिष्ट पेषण। एक बार कही बात को दोहराते रहने वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा पिष्ट पेषण हो जाएगा। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है इस क्लास का, चोर की दाढ़ी में तिनका मुहावरे का सही अर्थ क्या है? चोर की दाढ़ी में तिनका मुहावरे का सही अर्थ क्या है? अपराधी का अपनी दाढ़ी खुजलाना, अपराधी का शंकाग्रस्त कर रहना, अपराधी की पहचान हो जाना, अपराधी का अपराध अपराधी का अपराध जो है पहचान छिपाना। तो अपराधी का शंकाग्रस्त रहना, यही चोर की दाढ़ी में तिनका मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसकी आंसर की भी लगा दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हिंदी लैंग्वेज का आज का यह टेस्ट कैसे लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और पच्चीस प्रश्न में से आपके जितने भी प्रश्न सही हुए हों तो आप लोग अपना नाम और स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही क्लासेस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा बीएड की पल पल की अपडेट पाने के लिए। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और भी क्लासेस अगर आपको देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में हमारे जाके देख सकते हैं, उसमें आपको Hindi, G K, reasoning, subject ability की क्लासेस आपको मिल जाएंगी। फ्री पी डी एफ अगर आपको इन क्लासेस की चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with Sahil. वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ तो आप लोग जाके ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you.